अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my YouTube channel. तो जैसा कि आप सबको पता है कि Birmingham City University जो है ना वो all over the UK is the most demanding university, जिसमें बहुत सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जो है ना एवरी ईयर एडमिशन लेते हैं। तो इन दिस वीडियो मैं आपको Birmingham City University के बारे में कंप्लीट गाइड बताऊंगा, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा कि आपको कौन कौन सी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं इस University में एडमिशन लेने के लिए। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले तो आप लोगों को एडवाइस पता क्या है कि अगर आपने इस University में अपना एडमिशन लेना है ना किसी भी कोर्स में, वो किसी भी फील्ड से है, it doesn't matter, ये बहुत ज़्यादा फील्ड्स को एक्सप्लेन, मतलब इसमें बहुत सारी फील्ड्स हैं, फील्ड्स के ऑप्शन हैं जिसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, वो भी मैं अभी नेक्स्ट इस वीडियो में आपको बताता हूँ। लेकिन अगर आप इस University में एडमिशन चाहते हैं ना तो what you have to do, at least at least six month पहले अप्लाई करें, छः महीने पहले अप्लाई करें, बिकॉज इनका जो एडमिशन प्रोसेस है ना is too slow, it's too slow. Offer letter देने में बहुत टाइम लगा देते हैं, अनकंडीशनल देने में बहुत टाइम लगाते हैं, और कैश तो वैसे ही इनका बहुत देर बाद आता है। इंटरव्यू खैर इनके जल्दी अरेंज हो जाते हैं और इनका रिज़ल्ट भी जल्दी आ जाता है, मैंने सुना है और एक्सपीरियंस भी किया है। मेरा जो इंटरव्यू का रिज़ल्ट था वो the same day within three four hours आ गया था, और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का जो रिज़ल्ट है ना इंटरव्यू का वो with in the same day या within a week, within a week इनके रिज़ल्ट आ जाते हैं इंटरव्यू के। तो वो इंटरव्यू वाला मसला नहीं है, लेकिन जो जहाँ तक बात है डॉक्यूमेंट्स की, जैसे कि आपके ऑफ़र लेटर्स और कैश लेटर्स, तो इसमें बहुत ज़्यादा डिले होता है। तो अगर आप इनके साथ बहुत ही स्मूथ प्रोसेस चाहते हैं जहाँ पे आपको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना हो, आपको ज़्यादा वेट वेट तो आपको करना ही पड़ेगा, लेकिन ज़्यादा डिलेज का मतलब है कि वीज़ आपकी स्टडीज़ शुरू हो जाए, वीज़ा एप्लीकेशन का रिजल्ट अभी तक ना आया हो। तो अगर इन चीज़ों से आप बचना चाहते हैं तो एटलीस्ट सिक्स मंथ पहले इसमें अप्लाई करें, ताकि आपको नेक्स्ट आपकी क्लासेस से पहले एक माह पहले आप इधर पहुंच जाएँ। अब एडमिशन आप इसमें बैचलर्स में भी ले सकते हैं और मास्टर्स में भी ले सकते हैं। बैचलर्स के लिए रिक्वायरमेंट ये है कि आपके पास एटलीस्ट जो लेटेस्ट डिग्री आपके पास इंटरमीडिएट की होनी चाहिए, और मास्टर्स के लिए आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए। तो आपने करना क्या है, अपनी लेटेस्ट ट्रांसक्रिप्ट या डिग्री के साथ आपने अप्लाई कर देना। अप्लाई करने के बाद जो आपने प्रीवियस एजुकेशन वाले सारे डॉक्यूमेंट्स जो है ना वो अप्लाई करते वक्त आपने प्रोवाइड कर देना, अपनी सारी एजुकेशनल हिस्ट्री जो है ना वो आपने ऐड कर देनी है। उसके बाद जो है ना आपको ऑफ़र लेटर रिसीव होगा। तो ऑफ़र लेटर रिसीव होने के बाद आपके पास जो रिक्वायरमेंट आएगी ना University की तरफ से, जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट आती है, मतलब जितनी भी रिक्वायरमेंट्स आएंगी ना वो आपने फुलफ़िल करनी होती हैं। तो फुलफ़िल करने के बाद फिर आपको अनकंडीशनल ऑफ़र लेटर रिसीव होता है। अब जो मेन रिक्वायरमेंट होती है ना यूनिवर्सिटीज़ में, किसी भी University में, ये Bcu स्पेसिफिकली नहीं है, ये एवरी University की जनरल एक बात कर रहा हूँ कि वो जो मेन रिक्वायरमेंट होती है वो होती है आपकी डिग्री, और उसके बाद होती है आपका इंग्लिश प्रोफिशेंसी। इंग्लिश प्रोफिशेंसी कितनी है कि क्योंकि हम जो आ रहे होते हैं वो non non English speaking country से आ रहे होते हैं, जिस तरह इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इनकी बात कर रहा हूँ। तो नॉन इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज होते हैं, तो इंग्लिश रिक्वायरमेंट मीट करना जो है ना वो बहुत ज़रूरी होता है, और काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है ना वो उसको हार्ड भी समझते हैं।
तो जो English test जो कि Bcu की तरफ से एक्सेप्टेड है, उसमें पीटीई भी है, उसमें TOEFL भी है, उसमें IELTS IELTS जो तो एवरीवेयर एक्सेप्टेड है। और उसके अलावा इनका अपना Bcu का प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होता है, वो भी आप दे सकते हैं। और जित इसके अलावा जितने भी टेस्ट की लिस्ट है ना, वो मैं एक स्क्रीनशॉट ऐड कर दूंगा ऑन the screen. और उसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में सारे रेलेवेंट लिंक कोर्सेज से रिलेटेड, English रिक्वायरमेंट से रिलेटेड, फ़ीस से रिलेटेड, ये सारे लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो वीडियो देखने के बाद थोड़ा सा टाइम निकालें ख़ुद के लिए और सारे लिंक्स को विज़िट कीजिएगा। जितनी इन्फॉर्मेशन आप कंज्यूम कर सकें उतनी इन्फॉर्मेशन कंज्यूम करें, ताकि जब आप अप्लाई करने लगे आपका माइंड टोटली क्लियर हो, आपको पता हो कि ये University में क्या क्या चीज़ रिक्वायर्ड है टू गेट एडमिशन, ताकि किसी भी पॉइंट पे आप कंसल्टेंट से भी धोखा ना खाएं और आपको सारा पता हो कि कैसे होना है, क्या करना। अब कोर्सेज़ की बात करें तो कोर्सेज़ ये लॉ के भी करवाते हैं, आर्ट एंड डिज़ाइन के भी करवाते हैं, कंप्यूटिंग के भी करवाते हैं, जिसमें IT हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, गेम डेवलपमेंट हो गया। उसके अलावा ये लॉजिस्टिक्स के भी करवाते हैं, सप्लाई चेन मैनेजमेंट भी करवाते हैं, एमबीए बिजनेसेस वगैरह भी करवाते हैं। तो फ़ी कोर्सेज़ में अगर डॉक्टर में देखें, मेडिकल फील्ड में देखें तो नर्सिंग का कोर्स भी करवाते हैं। तो ये सारे आलमोस्ट एवरी प्रोफेशन को ये कवर करते हैं। कोर्सेज़ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगा, आप चेक कर लीजिएगा, अपनी रेलेवेंट फील्ड के रिलेटेड चेक कर लीजिएगा। तो जो है ना स्टडी क्राइटेरिया, जो आई I mean mean, वो कोर्स जिसकी वजह से ये जो University है ना वो ज़्यादा वेल नोन है, वो है आर्ट एंड डिज़ाइन। और ये जो वेल नोन वाली जो बात है ना, ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही गूगल से देखी है कि बेस्ट कोर्स जो है ना वो Bcu में कौन सा है, तो वो आर्ट एंड डिज़ाइन वो बता रहा था। पर्सनली अगर मैं स्टडीज़ की बात करूँ ना, तो स्टडीज़ जो है वो इस University में बहुत ज़्यादा स्मूथ है। प्रोफेसर की असिस्टेंस आपको हर वक्त मिल रही होती है। एवरी टाइम you email करें तो जैसे ही प्रोफेसर आपको रिस्पॉन्स करें, वो प्रॉपर विद रेफरेंस लिंक के साथ आपको रिस्पॉन्स करता है, जहाँ से आप सारा कुछ पढ़ भी सकते हैं। और उसके अलावा एवरी स्टडी रिलेटेड मटेरियल जो होता है वो आपके पास पोर्टल के ऊपर एक्सेसिबल होता है, जो कि आप ट्वेंटी फोर बाई सेवन जब आपका दिल करे आप एक्सेस कर सकते हैं। उसके ऊपर स्टडी का सारा मटीरियल पड़ा होता है, रेफरेंस लिंक पड़े होते हैं, ई बुक्स पड़ी होती हैं, एवरीथिंग जो है ना वो उधर पड़ी होती है। आपने अगर पढ़ना है तो आप अपने मूडल को एक्सेस करें और एक्सेस करने के बाद आप एवरीथिंग वहाँ से पढ़ सकते हैं according related to your field of studies और आपके कोर्स, जिस कोर्स में आप एनरोल्ड हैं। अब स्टडीज़ की बात हो रही है तो अगर आप Bcu के स्टूडेंट हैं, Bcu के स्टूडेंट हैं तो आपके मोबाइल में ये तीन एप्लीकेशन जो है ना वो लाजमी इंस्टॉल्ड होनी चाहिए, जिसमें नंबर फर्स्ट पे है मूडल। इनका जो ऑनलाइन पोर्टल है ना स्टडीज़ का सारा, वो मूडल पे काम करता है। और मूडल के ऊपर आपके पास जो आपके करंट मॉड्यूल चल रहे हैं सेमेस्टर में और जो प्रीवियस आपने पढ़ ली होती हैं, उनका सारा डाटा जो है ना वो आपको एक्सेसिबल होता है, और जिसके अंदर सारी असेसमेंट इन्फॉर्मेशन और असेसमेंट की टेम्पलेट्स और जो सारे टॉपिक्स हैं वो एडवांस में आपको दे दिए जाते हैं ताकि आप पढ़ सकें उनको। बिफोर क्लास आप वो पढ़ सकते हैं। रिकॉर्डेड लेक्चर जो होते हैं वो सारा कुछ, ये जो स्टडी रिलेटेड सारा मटेरियल है ना वो मूडल के ऊपर अवेलेबल होता है, करंट और the previous one. Second application है आपके पास माइक्रो माइक्रोसॉफ्ट टीम्स। टीम्स के ऊपर क्या होता है, टीम्स के ऊपर जो है ना आपकी जितनी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं वो सारी माइक्रोसॉफ्ट टीम्स के ऊपर होती हैं, जूम के ऊपर नहीं होती। या जितने भी अदर ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं ना उनके ऊपर नहीं होती। ये you use करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स को यूज़ करते हैं। तो सारी क्लासेस जो है ना वो आपकी माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पे होंगी। अब थर्ड नंबर पे जो एप्लीकेशन है वो आपके पास आउटलुक होनी चाहिए, जिसके अंदर आपकी सारी ईमेल्स वगैरह आ रही होंगी, साथ कैलेंडर दिया होगा, कैलेंडर के ऊपर आपके सारे इवेंट्स बता रहे होंगे कि आपकी किस डेट को किस रूम में किस बिल्डिंग में क्लास है। अगर वो क्लास ऑनलाइन है तो उसका लिंक भी उधर ही मौजूद होगा, और अगर वो ऑफलाइन है तो आपको बिल्डिंग का नंबर और रूम का नंबर जो है ना वो उधर दिया गया होगा, और टाइमिंग भी बताई गई होगी कि कितने बजे से लेकर कितने बजे तक की ये क्लास है और किस बिल्डिंग में किस रूम में। तो क्लासेस के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आउटलुक के कैलेंडर में दी होगी। ऑनलाइन क्लासेस अगर हैं तो वो आपकी माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पे होंगी, और स्टडी रिलेटेड जितना मटेरियल है वो आपको मूडल के थ्रू एक्सेसिबल होगा। इसके बाद अगर हम फ़ीस की बात करें तो फ़ीस जो एवरेज फ़ीस है ना इस University की, Birmingham City University की अगर एवरेज फ़ीस की बात करें तो वो है अराउंड थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। कुछ कोर्सेज़ की ज़्यादा है, कुछ कोर्सेज़ की कम है। तो एवरेजली अगर मैं बताऊँ आपको तो वो है थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। आप सब लोग अपने कोर्सेज़ के अकॉर्डिंग टू चेक कर लीजिएगा कि वेबसाइट के ऊपर एवरीथिंग अवेलेबल है आपको कि कितनी फ़ीस है। एवरेजली बताऊँ तो thirteen thousand fee thirteen thousand five hundred की एवरेज फ़ीस है। और उसके अलावा जो इनिशियल डिपॉजिट है ना, जो मिनिमम इनिशियल डिपॉजिट है फॉर एवरी सिंगल कोर्स, वो है इनका फोर थाउजेंड फोर थाउजेंड पाउंड्स। तो उसके बाद जो है आपको इनिशियल फोर थाउजेंड देना पड़ता है फॉर एडमिशन, लेकिन एनरोलमेंट के लिए आपको अपनी टोटल फ़ीस की, जो कि आफ्टर स्कॉलरशिप जो आपकी टोटल फ़ीस होगी ना, उसका फिफ्टी परसेंट आपको पे करना पड़ता है एनरोल होने के लिए to get your student ID card. तो बहुत सारे कंसल्टेंट ये इधर यहाँ पे मिस लीड करते हैं कि आपको बस इधर से इनिशियल पेमेंट देनी है, उधर जाके फिर आपको परेशानी नहीं होगी। लेकिन एक्चुअली में आपने क्या करना होता है, फोर थाउजेंड ये लिमिट है just to get admission. Admission के बाद एनरोलमेंट होती है, एनरोलमेंट के बाद आप क्या कर सकते हैं, आपको आपका स्टूडेंट कार्ड मिलता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एनरोलमेंट के लिए आपको हर कोई भी कोर्स है आपका फिफ्टी परसेंट आपको फ़ीस देनी पड़ती है। फिफ्टी परसेंट फ़ीस दे के आप इनरोल होते हो, एनरोल होने के बाद आपको आपका स्टूडेंट आईडी कार्ड मिलता है। तो फिर आपकी स्टूडेंट लाइफ जो थोड़ी सी ना ईजी हो जाती है, because काफ़ी सारी जगहों पे आपको स्टूडेंट कार्ड की ज़रूरत पड़ती है, जैसे लाइब्रेरी हो गई, उधर से बुक इशू करवानी है, बस का पास होगा, अगर आप पकड़े गए तो फिफ्टी पाउंड उसका आपको आई मीन फ़ाइन पे करना पड़ता है। तो काफ़ी सारी इस तरह की जगह है जहाँ पे आपको स्टूडेंट कार्ड लाजमी होता है। तो एनरोलमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, जिसके लिए आपको फिफ्टी परसेंट फ़ीस पे करनी पड़ती है। और इसके अलावा बिल्डिंग्स की बात करें तो University की टोटल बिल्डिंग्स जो तीन है, एक जो मेन बिल्डिंग है वो कर्जन बिल्डिंग है, उसके बाद पार्क साइड पार्क साइड बिल्डिंग है जो कि फॉर आर्ट एंड डिज़ाइन है, फिर मिलेनियम पॉइंट है, Millennium Point is a general building, सारे मॉड्यूल्स की क्लासेस उसमें हो सकती हैं, होती भी होंगी। तो For this this is everything related to Birmingham City University. इसके अलावा अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, अब आप मुझे पता है काफ़ी सारे क्वेश्चन आएंगे कि यार IELTS की रिक्वायरमेंट आपने तो बताई नहीं है, और IELTS की जो रिक्वायरमेंट है या कोर्स की जो रिक्वायरमेंट है वो एवरी टेस्ट और एवरी कोर्स वो डिफ़र करती है। तो वो अगर जनरली मैं फिर भी बता देता हूँ आपको, जो जनरली है ना, एटलीस्ट आपको सिक्स बैंड चाहिए IELTS के with no less than five point five each module. तो ये जनरल सी एक जो है ना आपको बता रहा हूँ कि ये रिक्वायरमेंट है इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट की। तो इसके अलावा अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो अकॉर्डिंग टू BCU या कोई भी, तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिएगा, इंशाल्लाह आपके फीडबैक के ऊपर ही नई वीडियो बनाई जाएगी। वो कम्युनिटी टैब भी मैंने पोस्ट की थी, उसमें जो सबसे ज़्यादा वोट्स है वो Birmingham City University वाली वीडियो के थे, तो वीडियो आ गई है। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह मैं बनाऊंगा अपनी होम टूर की, तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में विद होम टूर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर और फ़ी अमानिल्लाह।